Hello everyone and welcome to Mister introdent YouTube channel. आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक international trade को कवर करने वाले हैं। इसमें RECENT TRENDS क्या हैं, क्या वर्ल्ड पैटर्न रहा है ट्रेड का, किस तरीके से कॉम्पोजिशन होता है ट्रेड का, क्या वॉल्यूम होता है ट्रेड का, क्या डायरेक्शन है ट्रेड का, इन सभी चीज़ों को हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। जो रिसेंट कुछ इंपॉर्टेंट इवेंट्स है जैसे COVID 19 और Russia Ukraine war, इनका क्या इम्पैक्ट पड़ा है international trade पर, इसे भी हम लोग इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। So without wasting time let us start with the video. सबसे
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine so you.
पहले हम लोग देखेंगे international trade होता क्या है। देखिए, trade refers to exchange of goods and services. जब भी हम लोग कोई भी गुड्स या सर्विसेज का एक्सचेंज करते हैं, हैं तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, ट्रेड कहते हैं। यानी हम लोग कोई सामान को खरीद रहे हैं या किसी की सर्विस को ले रहे हैं तो वो एक तरीके से ट्रेड हो जाएगा। जब ये दो देशों के बीच में होता है तो वो international trade होता है। इंटरनल या डोमेस्टिक ट्रेड क्या होता है, जब किसी एक कंट्री की ही बाउंड्री के अंदर ट्रेड हो रहा हो तो वो इंटरनल ट्रेड होता है। और international trade क्या होता है, जब दो कंट्रीज़ या दो से ज़्यादा कंट्रीज़ आपस में ट्रेड कर रही हो तो उसे international trade कहेंगे। अब देखिए international trade किन किन वजहों से होता है। पहली तो differences in natural resources and products. Obvious सी बात है, हर एक जो न, आ, कोई एक कंट्री है तो उसके पास हर तरीके के रिसोर्सेज नहीं होंगे। जैसे अगर अफ़गानिस्तान है या फॉर एग्जांपल इंडिया ही मान लेते हैं तो इंडिया में उतने ज़्यादा आप कह सकते हैं नट्स या ग्राउंड नट्स या इन सब ड्राई फ्रूट्स की उतनी ज़्यादा आप कह सकते हैं प्रोडक्शन नहीं होता है, तो वो अफ़गानिस्तान से उन चीज़ों को इंपोर्ट करता है, यानी उसे ट्रेड करना पड़ता है। तो हर एक जगह में अलग-अलग अवेलेबिलिटी है नेचुरल रिसोर्सेज की। कुछ देशों के पास राइस ज़्यादा है, किसी के पास वीट ज़्यादा है, किसी के पास पास कोई मिनरल ज़्यादा है, किसी के पास ऑयल ज़्यादा है। जैसे जो हमारे ये अरब नेशन है उनके पास ऑयल ज़्यादा है। तो अवेलेबिलिटी ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज की वजह से या डिफरेंसेस इन नेचुरल रिसोर्सेज की वजह से international trade की ज़रूरत पड़ती है। Population size and cultural factors, कई बार क्या होता है कुछ देशों की पॉपुलेशन इतनी बड़ी होती है कि उनकी नीड्स को पूरा करने के लिए हमें और भी ज़्यादा रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ती है। फॉर एग्जांपल इंडिया ही मान लेते हैं, इंडिया की इतनी बड़ी पॉपुलेशन है कि इसके हर एक इंसान की जो नीड है वो केवल आप इंडिया में उगाए हुए अनाजों या इंडिया में मिलने वाले रिसोर्सेज से पूरा नहीं कर सकते, तो आपको दूसरे देशों से भी रिसोर्सेज चाहिए होंगी। इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए भी international trade चाहिए। ये international trade से इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होती है, जब व्यापार बढ़ता है तो अलग-अलग स्किल्स एक जगह से दूसरी जगह जाती है, अलग-अलग टेक्नोलॉजी। ट्रेड देखिए किसी भी चीज़ का हो सकता है, ट्रेड ज़रूरी नहीं कि केवल रिसोर्सेज का हो, प्रोडक्ट्स का हो, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का भी हो सकता है। ट्रेड आपका स्किल और टेक्नोलॉजी का भी हो सकता है। एक देश दूसरे देश को कोई टेक्नोलॉजी भी सिखा सकता है। फाइव जी टेक्नोलॉजी कहीं पर किसी दूसरी कंट्री की मदद से इंस्टॉल की जा सकती है।
अलग अलग देशों में जैसे कहीं पर पहले बुलेट ट्रेन बनी होगी, फिर उसी टेक्नोलॉजी को अब इंडिया में ला दिया जा रहा है with the help of Japan. तो इन सब चीज़ों को, इन सब चीज़ों को किस लिए किया जाता है कि international trade थोड़ा इजी हो जाए। ऐसे ट्रेड रूट्स बनाए जाते हैं, जैसे ये इस तरीके से रेलवेज़ बनाई गई थी जो ट्रांस कॉन्टिनेंटल रेलवेज़ होती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड हो सके। तो जब ट्रेड के लिए हम लोग अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढते हैं तो उसके साथ ही साथ हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ की भी अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ जाती है। फिर क्या है कैपिटल इन्वेस्टमेंट। देखिए कैपिटल इन्वेस्टमेंट जो है वो ट्रेड के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्योंकि जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ होती है इनके पास कैपिटल उतना होता ही नहीं है अवेलेबल, तो इस वजह से इनका उस पर ट्रेड पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है। ये लेबर इंटेंसिव गुड्स ज़्यादा बनाते हैं, क्यों? क्योंकि इनके पास कैपिटल नहीं है भाई, तो जो इन चीज़ों में ज़्यादा कैपिटल लगता है वो ये बना नहीं पाते, वो इन्हें क्या करना पड़ता है, ट्रेड करवाना पड़ता है, यानी इम्पोर्ट करवाना पड़ता है। तो कैपिटल इन्वेस्टमेंट भी एक मेजर रोल प्ले करता है आपका किसी भी कंट्री में ट्रेड का पैटर्न क्या होगा या फिर ट्रेड कैसा होगा। ट्रांसपोर्ट ऑब्वियस सी बात है, ट्रांसपोर्ट अगर किसी कंट्री के पास बेहतर होगा तो उसकी रिसोर्सेज ज़्यादा ईजिली एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है। किसी के पास ट्रांसपोर्ट ही नहीं है तो उसे क्या करना पड़ेगा, दूसरे देशों से ट्रेड करना पड़ेगा। अच्छा देखिए ये जो ट्रांसपोर्ट वाला है ये इस तरीके से भी आपका इम्पोर्टेंट है कि जो हमारे सी रूट्स होते हैं या जो हमारे अब आजकल जो दूसरे भी अगर रूट्स हैं तो सी पोर्ट्स की जहाँ पर अवेलेबिलिटी है वहाँ पर ट्रेड अफेक्ट होता है, यानी ट्रेड वहाँ पर इजीली हो सकता है। और जिन देशों के पास सी पोर्ट्स नहीं है उनके लिए थोड़ा सा, यानी जो लैंडलॉक कंट्रीज़ है उनके लिए ट्रेड में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है। Government policies and trading restrictions, अब जहाँ पर फ्री ट्रेड है भाई बहुत अच्छी बात है, उन कंट्रीज़ की तो बिल्कुल बढ़िया है उनके लिए, ये वो ईजिली ट्रेड कर सकते हैं, यानी ये उनके लिए ट्रेड करना ईजी पड़ जाता है। मगर जो आपका जहाँ पर प्रोटेक्शन की पॉलिसी है या जहाँ पर ट्रेडिंग के रिस्ट्रिक्शंस है ये तो वो भी एक तरीके से international trade को हैम्पर करती है। ये कुछ ऐसे फैक्टर्स थे जो किसी ना किसी अच्छी तरीके से भी आप समझ सकते हैं कि अच्छा इम्पैक्ट भी डालती है और एडवर्स यानी good and bad both type of ये इम्पैक्ट हमारा international trade पर डालती हैं। इनकी वजह से, जैसे ट्रांसपोर्ट की वजह से अगर चीप ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है तो किसी कंट्री का ट्रेड अच्छा भी हो सकता है, लेकिन अगर ट्रांसपोर्ट नहीं अवेलेबल है तो उसका ट्रेड ख़राब हो सकता है, उसको ट्रेड करने में प्रॉब्लम हो सकती है। अब हम लोग पैटर्न्स ऑफ international trade को देखेंगे। देखिए जो आपकी क्लास ट्वेल्थ की एन सी ई आर टीज़ है उसमें ट्रेड में तीन चीज़ें इंपॉर्टेंट दी गई हैं। पहली चीज़ बताई गई है वहाँ पर वॉल्यूम। वॉल्यूम यानी कौन सी या कितने अमाउंट में गुड्स का आपका एक दो कंट्रीज़ में या आपस में ओवरऑल वर्ल्ड में जितनी कंट्रीज़ है उनमें कितना अमाउंट ऑफ गुड्स ट्रेड किया जा रहा है, तो ये तो वॉल्यूम हो गया। फिर एक चीज़ आती है डायरेक्शन, Direction of trade यानी ये किस डायरेक्शन में आपका ट्रेड हो रहा है।
तो डायरेक्शन क्या शो करता है कि किस तरीके से डेवलप्ड कंट्रीज से अंडर डेवलप्ड में ट्रेड ज़्यादा हो रहा है या फिर एक्सपोर्ट कौन ज़्यादा कर रहा है, इंपोर्ट कौन ज़्यादा कर रहा है, इसको हम लोग फिगर की मदद से समझ लेते हैं। देखिए, ये जो आपका world trade होता है ये हमेशा कंपेरेटिव एडवांटेज की वजह से होता है। कंपेरेटिव एडवांटेज आपको पता होगा कि कोई एक कंट्री ऐसी होगी जो, देखिए जैसे अगर मान लेते हैं दो कंट्रीज़ है ए और बी, ये दो गुड्स बना रही है एक्स और वाई, ये दो कंट्रीज़ है आपकी ए और बी, और ये दो गुड्स बना रही है एक्स और वाई। तो ए जो होगा ये दोनों ही जो गुड्स है इसमें इसको कंपेरेटिव एडवांटेज होगा। इसको जो आप देख सकते हैं ए कंट्री वो एक्स भी ज़्यादा बना रही है, वाई भी ज़्यादा बना रही है, लेकिन इसे क्या है कि ज़्यादा एडवांटेज किसमें है, एक्स गुड बनाने में, और बी को किसमें है कंपेरेटिव डिसएडवांटेज। इस पे मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाई हुई है, उसको आप लोग समझ सकते हैं। बेसिक कहने का सेंस क्या है कि आपका कंपेरेटिव एडवांटेज वो होता है जो कि आपस में जब हम लोग कंपेयर करते हैं किसी कंट्री का आ, कि उसे क्या बनाने में ज़्यादा मुनाफा होगा और किसी दूसरी जो लेस डेवलप्ड कंट्री है उसे क्या बनाने में कम नुकसान होगा, तो उसके अकॉर्डिंगली हम लोग ट्रेड करते हैं। इन मेडिवल पीरियड, अब देखो मिडिवल टाइम्स में क्या होता था कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ थी या कॉलोनीज ऑफ एशिया थी, ये सब ज़्यादातर एक्सपोर्ट करते थे, ये इंपोर्ट नहीं करते थे। क्यों? क्योंकि इनके पास, जैसे इंडिया जो था उसमें मिडिवल एज में उसके पास बहुत सारे स्पाइसेस थे जो कि यूरोपियन नेशंस में उनकी बहुत ज़्यादा डिमांड थी। तो इंडिया क्या करता था, स्पाइसेस को बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट करता था। यानी यहाँ पर हमारा जो पैटर्न बनेगा, इसको यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग। ये देखिए, सबसे पहले हम लोग देखेंगे पहले जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन से पहले का टाइम है, इस टाइम पे क्या हो रहा है कि ये जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ है ये ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रही है, और ये जो आपकी डेवलप्ड कंट्रीज़ है वो क्या कर रही है, वो इंपोर्ट कर रही है। इस वजह से इसे हमने रेड से दिखाया हुआ है। तो ये इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन से पहले का है, लेकिन इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद क्या हो गया कि इन सारे जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं इनको चीप प्रोडक्ट बनाने की टेक्निक पता चल गई। इन्होंने बहुत सारी मशीनें लगा ली, इन्हों इनके ये कपड़ा बनाने लगे, और रॉ मटेरियल ये क्या करते थे, जो इनकी कॉलोनीज थी वहीं से रॉ मटेरियल लेते थे और अपने यहाँ मशीनों में क्या कपड़ा बनाते थे, बहुत चीप चीप क्वालिटी की चीज़ें आसानी से बन जाती थी और उसको फिर अपनी ही कॉलोनीज़ में जाकर, जैसे जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज थे उन्हीं की मार्केट में बेच देते थे। तो ये क्या करने लगे, अब ये ज़्यादा एक्सपोर्ट करने लगे, और किस चीज़ का एक्सपोर्ट, चीप प्रोडक्ट्स का या मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का ये लोग एक्सपोर्ट करने लगे। तो ये एक तरीके से आप कह सकते हैं world trade pattern था जो कि जिसकी डायरेक्शन चेंज हुई है। World trade pattern medieval times में आप कैसे बताएंगे कि जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ थी या जो एशियन अफ्रीकन कंट्रीज़ थी वो ज़्यादा एक्सपोर्ट करती थी। क्या एक्सपोर्ट करती थी? वैल्यूएबल आइटम्स। वैल्यूएबल आइटम्स में गोल्ड, सिल्वर, मेटल, स्पाइसेस, ये सारी चीज़ें हो सकती हैं। लेकिन जब ये मॉडर्न टाइम्स आया तो मॉडर्न टाइम्स में क्या हो गया, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ। इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद ये जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला था, ये रोल्स बदल गए। अब जो डेवलप्ड कंट्रीज थी वो ज़्यादा एक्सपोर्ट करने लगी। क्या एक्सपोर्ट करती थी? ये कपड़े या जो आपका मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं, ये बेसिकली जो चीप प्रोडक्ट है उन्हें ये इजीली एक्सपोर्ट करने लगी। तो इस तरीके से वर्ल्ड का ट्रेड पैटर्न बदल गया। अब देखिए इसके आगे जो हम लोग बढ़ेंगे, यहाँ पर हम लोग वर्ल्ड वॉर को भी लेंगे। वर्ल्ड वॉर से पहले क्या होता था और वर्ल्ड वॉर के बाद क्या होता था, ये भी हम लोग दो तरीके के पैटर्न्स में चेंज देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर एक सेकेंड, देखिए the international trade pattern underwent a drastic change यहाँ पर दिया हुआ है after the second world war, particularly after 1950। अब 1950 के बाद क्या होने लगा, जो वेस्ट यूरोपियन कंट्रीज थी इनकी बहुत सारी कॉलोनीज छूट गई। जैसे आपको पता है 1947 में इंडिया भी आज़ाद हुआ था और दूसरी भी कई सारी कंट्रीज़ क्या हुई थी, धीरे धीरे अंग्रेज़ों से आज़ाद हो गई थी। ऑलमोस्ट बहुत सारी कंट्रीज़ क्या हो गई थी, आज़ाद। तो अब क्या हुआ, एक बार फिर से पैटर्न बदलने लगा। अब ये जो कंट्रीज़ थी जहाँ पर और ये यूरोपियन कंट्रीज़ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद में यहाँ पर ज़्यादा चीप प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करने लगी थी। अब ये जो न्यूली इंडिपेंडेंट हुई कंट्रीज़ थी, जैसे इंडिया हो गया या जो दूसरी कंट्रीज़ थी पाकिस्तान हो गया, ये सारी कंट्रीज़ थी। और मेजरली यहाँ पर हम लोग चाइना की बात करेंगे। चाइना वगैरह में क्या हो गया, यहाँ पर भी इंडस्ट्रीज़ लगना चालू हो गया इंडिया और चाइना में, यहाँ पर भी डेवलपमेंट चालू हुआ, तो ये लोग भी चीप प्रोडक्ट्स बनाने लगे। अब ये अपने चीप प्रोडक्ट्स को फिर से मार्केट में यानी इंटरनेशनल मार्केट में उतारने लगे और धीरे-धीरे हमारा ट्रेड का पैटर्न अब धीरे-धीरे फिर से क्या होने लगा है, पहले की तरफ जाने लगा है। यानी अब चाइना के, क्योंकि आपको पता है चाइना बहुत ज़्यादा चीप प्रोडक्ट्स बनाने लगा है, चाइना के पास बहुत ज़्यादा अमाउंट में मैन्युफैक्चर्ड गुड्स बनते हैं चाइना में। तो इस तरीके से चाइना ने भी एक तरीके से आप कह सकते हैं मॉडर्न टाइम में वहाँ पर चीज़ें बदल रही हैं। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड वॉर के बाद बाद कई सारी कॉलोनीज फ्री हुई हैं। तो इंडिया हो गया, बांग्लादेश जो है वो टेक्सटाइल में बहुत ज़्यादा अब लीडिंग आप कह सकते हैं एक तरीके से टेक्सटाइल प्रोड्यूसर है। तो ये सब कुछ ऐसी कंट्रीज़ है जिन्होंने वर्ल्ड वॉर के बाद पूरा ही ट्रेंड बदल दिया। अब देखिए ये जो हमारा ग्राफ है इसको तो हम आप अपने आंसर्स में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। ये recent trends of world trade को दिखाता है। इसके अलावा हमने features of post COVID nineteen trade scenario को देखना है। है इसमें क्या है, पोस्ट COVID 19 यानी COVID 19 के बाद में ट्रेड का क्या सिनेरियो रहा है। Global trade is increasing by about ten percent per year, यानी ट्रेड अब और ज़्यादा बढ़ने लगा है ट्रेड पे, क्योंकि कोविड के टाइम पे जो रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी उसके बाद जब वो थोड़ा सा नॉर्मल चीज़ें हुई हैं, अब जब ट्रेड होने लगा है तो वो पहले से बेहतर है या ज़्यादा है। इसको इस सेंस में समझेंगे हम लोग कि अगर कोविड से पहले आपका मान लेते हैं टेन टन्स या टेन मिलियन टन्स का ट्रेड होता था। कोविड के टाइम पे बहुत ही कम हो गया, मान के चलते वन मिलियन टन्स। अब ये फिर से अगर टेन मिलियन टन्स हो रहा है या फिर फाइव भी हो रहा है तो ये कितना हो गया, ये काफ़ी फाइव टाइम्स बढ़ गया है कंपेयर टू आपका जो कोविड के टाइम पे था। तो उसी सेंस में यहाँ पर बताया गया है कि ग्लोबल ट्रेड जो है वो धीरे धीरे टेन परसेंट की रेट से बढ़ रहा है। East Asian economies are increasing exports. East Asian economies की बात यहाँ पर हो रही है जो कि अब एक्सपोर्ट्स बढ़ाने लगे और जो डेवलपिंग रीजन से ट्रेड रिकवर्स मोर स्लोली। यहाँ पर थोड़ा सा ट्रेड को लेकर के प्रॉब्लम है, डेवलप्ड कंट्रीज का जो ट्रेड है वो ज़्यादा इंप्रूव कर रहा है। Trade and goods have surpassed pre pandemic level specially Covid related sectors. आपको पता है जो फार्मास्यूटिकल्स हैं या जो मास्क वगैरह के बिजनेस में या इन सब चीज़ों में जो कोविड रिलेटेड आइटम्स है उनका ट्रेड बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा है। जो पीपीई किट बनाते हैं इन सब चीज़ों का ट्रेड ग्लोबल लेवल पे बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा है। तो ये प्री पैंडेमिक लेवल से भी ज़्यादा हो गया। अब जो हैंड वॉश है या आपका जो सैनिटाइज़र है इन सब चीज़ों का तो ट्रेड बहुत होने लगा है, है ना। ट्रेड भी होने लगा है, इनका प्रोडक्शन भी बहुत होने लगा है। और आप जैसे वैक्सीनेशन को तो इसमें नहीं इंक्लूड करेंगे, सॉरी, बट ये जो भी इम्पोर्टेंट ऐसी चीज़ें जो कोविड रिलेटेड या सैनिटेशन रिलेटेड जो चीज़ें उनका ट्रेड पहले से ज़्यादा होने लगा है, अब उनकी पहले से ज़्यादा नीड होने लगी है। अब देखो ग्लोबल ट्रेड आउटलुक फॉर 2022 ये लिखा हुआ है, ये आपका 2023 में भी सेम ग्लोबल ट्रेड आउटलुक काफ़ी टाइम तक वर्क करेगा। अच्छा देखिए, जब भी आप ये देख रहे होंगे ये वीडियो, तब उस टाइम का जो रिसेंट अगर कोई भी डेवलपमेंट हुआ होगा, क्योंकि ये जो इंटायर डेटा है ये मैंने ये यूनाइटेड नेशंस की वेबसाइट से लिया हुआ है, तो मैं आपका पिन कमेंट कर दूंगा। जो लेटेस्ट आपका यूनाइटेड नेशंस का pdf होगा उसको मैं हमेशा पिन कमेंट करके रखूँगा। तो अगर कोई भी चेंज होता है आपका इस डेटा में तो आप वहाँ से भी रिफ़र कर सकते हैं, या फिर आप नॉर्मली भी अगर recent trends ends by United Nations ऐसे करके डालेंगे तो आपको एक pdf फॉर्म में गूगल पर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से भी डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा देखिए, अनइवन इकोनॉमिक रिकवरी, ऑब्वियस सी बात है, अब क्या हो रहा है, कुछ एरियाज बहुत ज़्यादा, कुछ जो कंट्रीज़ है वो बहुत अच्छी रेट से रिकवर कर रही है जैसे चाइना, और कुछ की इकोनॉमीज बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही हैं जैसे श्रीलंका हो गया, पाकिस्तान हो गया। Government interventions and policies affecting international trade. अब देखो ये जो COVID 19 के बाद से या जो अभी ही ओवरऑल जो ट्रेड का सिनेरियो है उसमें क्या हो गया है कि गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर रही है, जिसकी वजह से बहुत ख़राब तरीके का international trade का एक आप कह सकते हैं माहौल बन रहा है। Macro economic instability brought through higher levels of debt, इसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या हो सकता है आपको सबको पता है, श्रीलंका।
श्रीलंका पे इतना ज़्यादा डेप्थ हो गया क्योंकि ये एक तरीके से टूरिस्ट इकोनॉमी थी, टूरिज़्म इनका ख़त्म हो चुका था COVID 19 की वजह से, तो बहुत ज़्यादा इन्होंने डेप्थ लेके रखा है। चाइना का भी इन पे डेप्थ है और भी अदर कंट्रीज़ का भी इन पे डेप्थ है, तो डेप्थ की वजह से बहुत ज़्यादा मैक्रो इकोनॉमिक लेवल पर इंस्टेबिलिटी आ गई है। Lasting changes in consumer spending. अच्छा, कंज्यूमर स्पेंडिंग में क्या चेंज हुआ है कि कोविड के बाद से अब लोग कम खर्चा करना चाहते हैं। लोगों की स्पेंडिंग में भी पहले जितना ट्रैवल पे और लोग बाहर घूमने जाते थे, बाहर खाना पीना करते थे, ये वो, अब थोड़ा सा लोग उस सब चीज़ों को अवॉइड कर रहे हैं, थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग कर रहे हैं। लोगों के पास ज़्यादा पैसा है ही नहीं कि वो खर्चा ही करे। खर्चा करने के लिए पास लोगों के पास सैलरी ही नहीं है, पैसा ही नहीं है, कोई इनकम का सोर्स नहीं है, कितने बिजनेस बंद हो गए, कितनी सारी चीज़ें हो गई। तो इस वजह से भी क्या हो रहा है कि एक तरीके से ट्रेड में प्रॉब्लम आ रही है। अच्छा, ये जो दो कंपैरिजन्स मैंने दिखाया 2021 और 2020 को, तो आपको अब देखने की ज़रूरत नहीं है, ऑब्वियसली आप 2023 में ये वीडियो देख रहे हैं। तो 2022 और 2021 में हम लोग देख सकते हैं डेवलप्ड कंट्रीज़ का इंपोर्ट जो है वो 20% के अराउंड था और डेवलपिंग का 17%। ये सारा डेटा आपको यूनाइटेड नेशंस की वेबसाइट पर मिल जाएगा। अच्छा, फिर फिफ्थ क्या है, effect of conflict in Ukraine. आपको पता है सात आठ महीने से रशिया यूक्रेन की वॉर चल रही है। अब इस वॉर का भी बहुत ज़्यादा वीट पर या अलग-अलग जो आपका नेचुरल गैस या एनर्जी रिसोर्सेज है उन पर क्या हुआ है, उनके ट्रेड पर बहुत ज़्यादा इसका इफेक्ट पड़ा है। Conflict in Ukraine is increasing international prices of energy and primary commodities. आपको पता है वीट का बहुत अच्छा प्रोडक्शन होता है रशिया में। तो जैसे पाकिस्तान के अभी जो लेटेस्ट आप करेंटली देख रहे हैं कि पाकिस्तान में वीट को लेकर बहुत ज़्यादा क्राइसिस है, तो वो लोग क्या कर रहे हैं, वो ट्रेड करवा रहे हैं रशिया से। रशिया से वीट आ रहा है पाकिस्तान में, जबकि इंडिया से भी आ सकता है, लेकिन इंडिया और पाकिस्तान के भी अभी रिलेशंस उतने सही नहीं है, तो उस वजह से क्या हो रहा है, वो रशिया से वीट को इंपोर्ट करा रहा है। बट अगेन इन इसमें भी कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से। तो कई सारी चीज़ों की प्रॉब्लम्स भी है, जैसे आप देख सकते हैं कि ये यूरोप में काफ़ी ज़्यादा एनर्जी क्राइसिस हुआ है। क्यों? क्योंकि रशिया एक बहुत ही बड़ा एक्सपोर्टर है एनर्जी का, एनर्जी रिसोर्सेज का, लेकिन यूरोपियन नेशंस ने जो बॉयकॉट किया या जो कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं रशियन एनर्जी रिसोर्सेज पे, तो उसकी वजह से यूरोप को ही काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हो रहा है। तो थोड़ा बहुत ट्रेड पर इफेक्ट आया है। Trade agreements and regionalisation trends. अब देखो रीजनलाइजेशन का क्या मतलब है, जब हम लोग इसको एक सेपरेट वीडियो में भी कवर करेंगे जहां पर हम लोग ट्रेडिंग ब्लॉक्स के बारे में जानेंगे। रीजनलाइजेशन मतलब कुछ कंट्रीज ने अपने छोटे-छोटे ऐसे रीजन्स या रीजनल ऑर्गेनाइजेशन बना लिए जिनको हम लोग ट्रेडिंग ब्लॉक्स कहते हैं। इसमें ये लोग आपस में एक दूसरे को छूट देते हैं। कुछ कंट्रीज जैसे एशियान है, सार्क है या आपका ईयू है, हाँ, इस तरीके के जो भी आपके ए, आ, कुछ पर्टिकुलर रीजन्स है या इकोनॉमिक रीजन्स है या ट्रेड एग्रीमेंट्स है, नाफ्टा है, ए, ये सब क्या होता है, ये अनड्यू एडवांटेज पहुंचाते हैं कुछ कंट्रीज़ को और कुछ को क्या करते हैं कि उन्हें डिसएडवांटेज देते हैं। इसकी वजह से भी ट्रेड बहुत ज़्यादा डी आप कह सकते हैं डिस्करेज होता है। Transition towards a greener global economy. देखो ग्रीनर ग्लोबल इकोनॉमी का क्या मतलब है कि आजकल जो वर्ल्ड में एक तरीके से एक पैटर्न बना है कि यार ऐसी चीज़ों को डीमोटिवेट या डिस्करेज करो जो कि पॉल्यूशन करती हो या जो कि समाज के लिए नहीं अच्छी है। तो एक सस्टेनेबल डेवलपमेंट की तरफ भी हमारी इकोनॉमी धीरे धीरे बढ़ रही है, सारी पूरा वर्ल्ड इकोनॉमी की यहाँ पर बात हो रही है। तो उसकी वजह से क्या होता है, हाई एनर्जी प्राइसेस में also result in general increase in the demand and trade of products required to support greener energy alternatives. यानी ग्रीन एनर्जी ऑल्टरनेटिव्स की वजह से क्या होता है कि डिमांड और ट्रेड, जो ट्रेड की डिमांड है प्रोडक्ट्स की वो बढ़ने लगती है। अब किसकी यहाँ पर बात हो रही है, एनर्जी रिसोर्सेज की बात हो रही है। तो अगर आपने सोच के रखा है कि यार हम अपने देश में ग्रीन इकोनॉमी बनाएंगे, हम सी क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स का यूज़ नहीं करेंगे, तो उसके लिए हमें रेफ्रिजरेटर्स को बैन करना होगा। ये सारे अगर आपके गोल्स है, हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे, तो उसके लिए आपको ट्रेड में भी कई सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। अब देखो यहाँ पर कुछ ट्रेडिंग ब्लॉक्स इसमें आ गया है, लेकिन हम लोग इसे सेपरेट वीडियो में कवर करेंगे, जैसे नाफ्टा हो गया या आपका Union of South American Nation है, यूरेशियन इकोनॉमिक एक कम्युनिटी है, इसका यहाँ पर एक वर्ल्ड मैप टाइप का भी मैंने बनाया हुआ है, जो कि आपको ये जितना भी हैंड रिटन नोट्स वाला पार्ट है ये सब आपको तो मैं telegram channel पर अवेलेबल है, वहाँ से आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हैं। और इसमें हम लोग ने international trade का वर्ड पैटर्न समझाया। अगर आपको कुछ doubts है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर telegram chat group पे भी आप पूछ सकते हैं। So thank you for watching and do subscribe the channel.